कि अब अब मेंसे हमारे अंदर कुछ इंपर्टेंट मेंठर्स सहलए हैं है अब उनको डॉच्फर्स करते हैं हमारा जो डॉक्योमेंट है पैंट लेता हूं कुछ पनाएगे लिए प्जेक्ट के अंदर एक अधर्स होता है getElement getElement by ID एक method यह है दूसरा आपका document.getElement getElement by className by className यह भी एक method यह है document के अंदर हमारा एक method और भी लेगा आपको getElement getElement by tagName ठीक है tagName document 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 आपका जो फोर्थ है फोर्थ बन document के अंदर आपका getElement className एक होता आपका querySelector query selector एक होता पा 5th method document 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 dot query selector all here are 5 methods which are used to update the content of a webpage किसी भी document मतलब document मतलब webpage webpage का आपको content आपको update करना है कोई tag change करना है attribute के value change करनी है then we will use these 5 methods है आपके DOM मतलब आपका जो webpage HTML का अंदर content है HTML के अंदर content इस तैग्स है टैग्स की value attributes की value उनको change करना है काम आएगा आपके these 5 methods tags का भी tag भी change कर सकते है समझ रहे है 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 सकते हैं है तरेक doubt ओके तो सबसे पहले हम discuss करते है आपका document dot get element ठीक है इसको discuss करते हैं एक छोटी सी application पनाते है अब देखते इसको कैसे manipulate करेंगे document dot get element मैं यहाँ पर HTML slash js यहाँ कर लेता हूँ इसको save कराते है टेश्टोप पर java strip code js 34 dot htm तो हम एक चोटा सा example लेते हैं सबोज मेरे पास पारग्राफ है पी इस पारग्राफ ड़स नोट कंटेन एनी कंटेंट इसके अंदर कोई भी content नहीं है बलब paragraph के अंदर कोई value नहीं है but मैं चाह रहा हूँ कि मैं इसको इस paragraph की एक value इस paragraph के अंदर content है इसके अंदर इसके अंदर है मैं उसको javascript से sign करूँ तो कैसे करेंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा सबसे पहले method यूज कर रहा आपका document dot get element by id तो मैंने इसको id दी suppose इसको demo एक चीज और आप जो javascript का code लिखो गया मैं आपको recommend करूँगा इस javascript code को HTML की coding के just नीचे लिख जब भी आप डोव में implement करोगे data को manipulate करोगे तो manipulation में आप क्या करोगे आपका या तो बटन की क्लिप पर करेगा तो वो automatically call हो जाएगा बट अगर आपको dom की helps है है ना आपका engine जो आपका javascript engine है वो इसके अंदर content डालना चाहरा है जैसे मैं यहां लिखना चाहरा हूँ इस पर अगर आपके अंदर इस इस माई पैरा यह लिखना चाहरा हूँ ठीक है बट मैं इसको यहां पर ऐसे नहीं मैं इसको javascript से लिखना चाहरा हूँ तो आप कैसे लिखेंगे आपको simply क्या करना है आपको लिखना है document document मैंने इसको id दिये अगर किसी element को element बोल दो tag बोल दो यहां पर हर object को हर एक आपके value को क्या का गया इसके अंदर आपका element बोल दो ठीक है तो हमने क्या किया है यहां पर id दी तो अगर आप id से अगर आपने किसी element को यह paragraph है इसको मैंने id दी अगर आप इसको manipulate करना चाहरे हो इस paragraph को मैं कुछ change करना चाहरे हो तो आप use करोगे document.getElement by id और उस id का नाम उस id का नाम मैंने दे दिया ठीक है तो मैं demo के अंदर हमारे पास एक attribute है आपका कौन सा innerHTML innerHTML अभी मैं बताँगा what is the role of innerHTML ठीक है तो मैंने क्या किया यहां पर innerHTML में value दे दी इस इस माई पैरा यह मैंने दे दी इसको बेंच यह क्या करेगा आपका document के मदलब वाप पेज के अंदर जिसकी id जिस element की id जिसकी क्या है डेमो है उसके अंदर HTML का एक एक अट्रिब्यूट है उसके अंदर मदलब जब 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 बी कभी भी किसी टैग के अंदर का content बदलना हो यह content get करना हो पैराग्राफ के अंदर का content get करना हो तो हम यूज करेंगे innerHTML तो मैंने innerHTML का मदलब इन दोनों के बीच का HTML एरिया है यह वाला यह मैंने कर दिया किसमें कर दिया this is my para इसको मैं execute करता हूँ और देखते हैं कि मेरे paragraph के अंदर की value यह आई है नहीं है इसको check करते है मेरा जो प्रोग्राम है 34 एक्जीक्यूट किया तो यह आगा my this is my para इसको inspect करके देखते हैं इंस्पेक्ट व्यू सोर्स पेज आप व्यू सोर्स पेज देखोगे यहाँ पर मैंने कोड़ लिख रख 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 है बटे डिस्पले कहा हुआ हुआ है इस paragraph के अंदर जिसकी ID ड आप देते हैं इस टाइल दे दिया इस टाइल मंदब CSS apply किया मैं इसका color कर देता हूं color red ठीक है और font size font size apply कर देता हूं मैं 48 pixel एक्जीक्यूट करते हैं मैंने refresh किया तो आप देखो यहाँ पर याईरी कि paragraph पे यहन दो हुना करहा मैंने इस प्रफ़क के थो कि तुम मेरात यहरा कईदच इनला श्मैंट में समझ़खे लो हुआ क्या यह आपका जावास क्पा पकट है that क्यों है शुलुट कैमें चाहिए यह आपका प पर आपका paragraph है यह paragraph है इसके बीच मुझे content update करना है है ना मैंने इसको id रखिए क्या टैम हो सपोर्ज तो आप क्या करो भी यह से जावा स्क्रिप्ट का जो code है इस से कैसे interact करेगा by using get element by id get element by id क्या है id जिसके id गया है तो यह उसके एफेक्ट करें उसका content यह चेंज करते हैं तो इस तरह से आपके html और यह javascript का code है यह js का code है इन दोनों के बीच में आपका यह method आपका dom model बलब इंटर इंटर इंटरफेस का काम करते हैं यह के आपके प्रॉपरटी है वेल्य वेल्यू पेरियों क करें दर मैं project क्रैक्ट्च पढ़ाई गई ती अगर आपको याद हो object class के अंदर मैंने की वैलुव्य पेर लिए देख आप ने प्रॉपर्टी होती है और functions होते हैं property key value pair होते है यह key value pair है है ना? तो इस inner estimal की value हमने यह दे यह property है property किसकी होती है? property object के अंदर होती है property जैसा car ले थी मैंने car एक object लिया था car object के अंदर मैंने color red color क्या है? property उसकी value क्या है? red ऐसे मैंने लिया wheels विल्स क्या प्रोपर्टी भी किसकी कार की तो इसलिए inner HTML भी क्या एक प्रोपर्टी है किसकी document object की clear है which is used to change the internal content of pair tag जो आपके tags हैं उसके अंदर का content change करने के लिए और content को get करने के लिए काम आता आपका inner HTML clear है सबी को आज इतने रखते हैं कल मिलते हैं ठीक है झाल